सारण के निवर्तमान सांसद और भाजपा प्रत्याशी Rajiv Pratap Rudy जो हैं, उन्होंने आज अपना पर्चा दाखिल किया है, मतलब उन्होंने अपना आज नामांकन किया है। तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं। अमनौर, जहां Rajiv Pratap Rudy का पैतृक आवास है, वहां से Rajiv Pratap Rudy पूजा पाठ करते हुए विधिवत अपने पूरे परिवार के साथ, तस्वीरें देखिए, उनकी पत्नी नीलम सिंह, उनकी जो बेटी हैं Rajiv Pratap Rudy के, सभी के सभी आज जो नामांकन किया गया है उस काफिले में शामिल रहे। पूरे सारण के भाजपा के जो कार्यकर्ता हैं, नेता हैं, वे सभी के सभी बैंड बाजे के साथ Rajiv Pratap Rudy के साथ पहुंचे हैं नामांकन कराने। देखिए, सारण की लड़ाई बेहद दिलचस्प है। एक तरफ जहां लालू प्रसाद यादव की बेटी रोहिणी आचार्य हैं, जो पहली बार लोकसभा का चुनाव लड़ने जा रही हैं, तो दूसरी तरफ BJP के निवर्तमान सांसद, कई बार सारण को रिप्रेजेंट कर चुके हैं, सांसद रह चुके हैं Rajiv Pratap Rudy. दोनों के बीच कांटे की लड़ाई बताई जा रही है। कहा जा रहा है कि लालू प्रसाद यादव भी अपना पूरा दमखम झोंके हुए हैं, क्योंकि सारण ही वो सीट रही जहां से पहली बार 1977 में लालू प्रसाद यादव सांसद बने थे। तो उस सीट से अब लालू की बेटी रोहिणी आचार्य जो हैं वो प्रत्याशी हैं और BJP की तरफ से Rajiv Pratap Rudy जो हैं वो प्रत्याशी बनाए गए हैं। देखिए, Rajiv Pratap Rudy के बारे में लगातार ये चर्चा थी कि इस बार उनका टिकट कट सकता है। हालांकि BJP से जिस तरीके के उन्होंने बागी तेवर अपनाए थे उसके बाद ऐसा लग रहा था, लेकिन अंतिम समय में BJP ने उनका टिकट रिपीट करा दिया, मतलब फिर से उनको प्रत्याशी बना दिया। और अब जो राजनीतिक परिस्थितियां हैं उसके अनुसार वहां पर कांटे की लड़ाई मानी जा रही है। देखिए, सारण जो है वो राजपूत और यादव बाहुल इलाका माना जाता है, लोकसभा सीट माना जाता है। और एक तरफ जहां Rajiv Pratap Rudy हैं जो राजपूत जाति से आते हैं, तो दूसरी तरफ रोहिणी आचार्य हैं जो यादव जाति से आती हैं और लालू प्रसाद यादव की बेटी हैं। तो दोनों के बीच कांटे का लड़ाई है। और तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं, सारण से ये तस्वीरें आई हैं जहां पर Rajiv Pratap Rudy अपने पूरे दल बल के साथ जो हैं, पूरे BJP कैडर के साथ, कार्यकर्ता और जो उनके नेता हैं उन सभी के साथ आज पहुंचे हैं अपना नामांकन कराने। तो रण सज चुका है सारण का, और न सिर्फ सारण का बल्कि पूरे बिहार का। हमने आपको तस्वीर दिखाया जिसमें आज चिराग पासवान जो हैं वो भी हाजीपुर में अपना नामांकन कराए हैं। तो एक तरफ पूरा एनडीए खेमा जो है वो अपने पूरे जोर शोर से तैयारी में लगा हुआ है, तो दूसरी तरफ तेजस्वी यादव भी जो हैं और लालू प्रसाद यादव भी जो हैं, ये तमाम नेता अपने परिवार और अपने नेताओं के जिताने के लिए अपना पूरा जोर आजमाइश किया जा रहा है। देखिए, सारण को लेकर जब रोहिणी आचार्य का नामांकन हुआ तो उस दरमियान भी खुद उनके पिता और पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव जो हैं वो खुद वहां पहुंचे थे, खुद उनका जो फिजिकल प्रेजेंस है वो देखा गया था। साथ ही साथ वहां पर मीसा भारती से लेकर और तेजस्वी यादव, पूरा परिवार जो है वो सम्मिलित हुआ था। और उसी तरीके का कुछ दृश्य जो है वो Rajiv Pratap Rudy के नामांकन में देखने को मिल रहा है।